हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स, फाइनली ये आप लोगों का ministry of skill development and entrepreneurship, ये फ्रेंड्स आप लोगों का NCVT MIS का ऑफिशियल वेबसाइट है। और मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर DGT का आप लोगों का कोई भी लेटर आता है तो सबसे पहले आप लोगों का इसी वेबसाइट NCVT MIS की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी होता है। अगर आप लोगों का NCVT MIS की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों का कोई नोटिस नहीं आता है तो आप लोगों का जितने भी ITI संस्थान है, ITI institute है, यहाँ पर उनको ईमेल के माध्यम से लेटर जारी किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों का एक ईमेल के माध्यम से ही आप लोगों का एक लेटर आया है, जो कि यहाँ पर मैं आप लोगों को बिल्कुल प्रूफ के साथ आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर मैं आज बात करने वाला हूँ ITI exam 2021 के बारे में, जो कि यहाँ पर मेरे कमेंट बॉक्स में बहुत कमेंट आ रहे थे कि सर बताइए कि 2018 से लेकर 2020 में जिनका एडमिशन हुआ है और उनका यहाँ पर जो कोर्स है वो 2 साल का है और उनका जो इस बार सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम है, तो इनका एग्ज़ाम कैसे होगा, किस प्रकार होगा और इनका रिजल्ट कब तक आएगा, एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो रहा है, तो इनका जितने भी सारे क्वेश्चन है मैं आज आप लोगों का इसमें बताने वाला हूँ। और जितने भी छात्रों का 2019 से लेकर 2021 सत्र में एडमिशन हुआ है और इनका जो कोर्स है वो 2 साल का है, ठीक है। तो इनका इधर फर्स्ट ईयर है, तो उनके लिए भी यहाँ पर एक नोटिस जारी हुआ है कि उनका एग्जाम कब होगा, ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, इनका CBT exam कब होगा, trade theory workshop calculation and science का एग्जाम कब होगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का एग्जाम कब होगा, और इनका एग्जाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, सेल्फ सेंटर के माध्यम से होगा या फिर परीक्षा केंद्र बनेगा। तो इनके लिए भी फाइनली मैं आज आप लोगों का डाउट क्लियर कर दूंगा। और जितने भी छात्र यहाँ पर 2020 से लेकर 2021 में, यानी जिनका एक साल का कोर्स है, ठीक है, एक ईयर का कोर्स है और इनका इस बार फर्स्ट ईयर है, ठीक है, तो इनका एग्जाम हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इनके लिए भी फाइनली आप लोग नोटिस जारी हो चुका है। तो मैं आप लोग इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो जितने भी छात्र यहाँ पर ITI का एग्जाम देने वाले हैं या दे चुके हैं, तो सभी लोगों को मिलकर यह वीडियो कंप्लीट देखना है, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा, क्योंकि मैं आज आप लोगों को बिल्कुल प्रूफ के साथ आपको बताने वाला हूँ DGT के लेटर के साथ। और फ्रेंड्स, आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक करिए, और आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबाना है और घंटे वाले को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना है, और आप तक ITI जुड़ी सभी जगह से पहले आप तक पहुंचती रहेगी, क्योंकि आप लोगों का कोई भी नोटिस आता है ITI का तो सबसे पहले आप लोगों को इसी चैनल के माध्यम से आप लोगों को दिया जाता है और यहाँ पर बिल्कुल प्रूफ के साथ आपको जानकारी दी जाती है। तो फ्रेंड्स, आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें, अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम ग्रुप में, ताकि सभी स्टूडेंट को मालूम हो जाए कि उनका एग्जाम में क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है, उनका जो सत्र है वो सत्र वाइज क्या क्या उनका एग्जाम हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो उनका सभी डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो जाए। तो आप लोग इस वीडियो को अभी शेयर कर दें। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों का कोई भी नोटिस आता है तो यहाँ पर आपको एक न्यूज एंड अपडेट का यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, इसी में आप लोगों का सारा नोटिस आप लोगों का दिया रहेगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं।
तो आइए टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, ITI मार्च एग्जाम कब होगा, ITI परीक्षा 2021 DGT का नोटिस जारी, CBT OMR exam. यहाँ पर first year second year back exam के लिए बहुत ही बड़ी खबर आप लोगों का आ रही है। यानी जितने भी छात्र 2018 से लेकर 2019 में एडमिशन है और 2019 से लेकर 2021 में एडमिशन है, चाहे उनका NCVT हो चाहे SCVT हो, सभी के लिए यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर आई हुई है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, मैं आप लोगों को सबसे पहले जिनका एडमिशन 2019 से लेकर 2021 में हुआ है उनको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों का लेटर जारी हुआ है जो कि फरवरी 2021 को। इसमें आप लोगों का बताया गया है कि यहाँ पर जितने भी छात्र ITI first year के हैं उनका जो कोर्स है वो 2 साल का है और उनका जो NCVT द्वारा मान्यता प्राप्त है, ठीक है। तो ऐसे छात्रों का यहाँ पर इनका फर्स्ट ईयर है और 2019 में एडमिशन हुआ है, ठीक है। 2019 से लेकर 21 तक इनका सत्र है और 2 साल का कोर्स है और इनका NCVT ITI है। तो इनका यहाँ पर जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है इनका एग्ज़ाम यहाँ पर लिया जाएगा। इनको हालांकि पहले प्रमोट करने की बात कही गई थी बट वो रद्द कर दिया गया है। उनको बस स्कॉलरशिप की वजह से उनको प्रमोट किया गया था कि उनका स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप हो जाए और उनका स्कॉलरशिप आ जाए, इसके वजह से उनको प्रमोट किया गया था। बट यहाँ पर उनका एग्ज़ाम भी लिया जा रहा है, ठीक है। और उनका टाइम टेबल भी यहाँ जारी कर दिया गया है DGT द्वारा। तो यहाँ पर इनका एग्जाम जो है पहले इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का एग्जाम लिया जाएगा। इसके बाद आप लोगों का ट्रेड थ्योरी वगैरह का आपका एग्जाम लिया जाएगा CBT के माध्यम से, जो कि आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल का आपका जो एग्जाम है वो आप लोगों का ऑफलाइन सेल्फ सेंटर के माध्यम से आपका एग्जाम लिया जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, मैं आप लोगों को कुछ डेट सिर्फ बता दूँ तो यहाँ पर देख पा दिया गया दिनांक, दिन, समय, annual examination and DST examination, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है वर्ष, all trade of 1 year and 2 year. यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं दिनांक में 1/3/2021 से सोमवार के दिन आप लोगों का मॉर्निंग पाली में 10 बजे से आप लोगों का फर्स्ट ईयर का पेपर फोर्थ इंजीनियरिंग ड्राइंग का एग्जाम लिया जाएगा, सभी ट्रेड का फर्स्ट ईयर का, ठीक है। आप लोगों का 1 मार्च से आप लोगों का एग्जाम स्टार्ट है और आपका 2/3/2021 को मंगलवार के दिन मॉर्निंग पाली में 9:30 बजे से आप लोगों का ट्रेड प्रैक्टिकल का आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। और आपका 3/3/2021 को आप लोगों का बुधवार दिन भी आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। यानी फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का 2 दिन आपका प्रैक्टिकल चलेगा और एक दिन आप लोगों का इंजीनियरिंग ड्राइंग का एग्जाम लिया जाएगा, जो कि मॉर्निंग पाली में ही। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को उनका हॉल टिकट कब आएगा, क्योंकि उनका असेसमेंट और उपस्थिति और परीक्षा शुल्क यहाँ पर पेमेंट करना होता है, इसके बाद ही उनका एग्जाम का हॉल टिकट आता है। तो उसके लिए डेट यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोगों का दिनांक 11/2/2021 से 17/2/2021 तक आप लोगों का सेशनल मार्क, अटेंडेंस, परीक्षा शुल्क आप लोगों को पेमेंट करना होता है, जो कि ITI संस्थान के प्रिंसिपल आप लोगों का करते हैं। तो वही आप लोगों का डेट है 11 और 17 फरवरी तक। और आप लोगों का हॉल टिकट डाउनलोड करने का डेट है 15/2/2021, ठीक है। 15/2/2021 के बाद आप लोगों का हॉल टिकट जारी हो जाएगा। और अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए हॉल टिकट डाउनलोड करने वाला कि आप लोग हॉल टिकट किस प्रकार डाउनलोड करेंगे, तो आपको मेरे यहाँ पर आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहाँ जाकर वीडियो को देख लें, आप लोगों को मालूम हो जाएगा कि आप लोग अपना हॉल टिकट किस प्रकार डाउनलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स ये रहा आप लोगों का फर्स्ट ईयर के लिए। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं आप लोगों का जितने भी छात्रों का 2018 से लेकर 2020 में एडमिशन हुआ है उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर यहाँ पर निकल के आ रही है। ITI में होगी ऑनलाइन परीक्षाएँ, ठीक है। और यहाँ पर दिया गया उन्नाव कोरोना काल के चलते जुलाई 2020 में नहीं हो सकी व्यावसायिक कोर्सों की वार्षिक परीक्षाएं। Directorate general of training DGT ने औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में शुरू कराई है। कोविड-19 की गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए यह परीक्षा ऑनलाइन मोड पर कराई जा रही है। यहाँ पर जितने भी छात्रों का 2020 से लेकर जिनका 2018 से लेकर 2020 में एडमिशन हुआ है, इनका सेकेंड ईयर है, तो उनका यहाँ पर देख पा रहे हैं इनका एग्जाम चल रहा है कई शिफ्ट के माध्यम से, ठीक है। यानी आप लोगों का 12 शिफ्ट के माध्यम से आप लोगों का एग्जाम होना है और जिन स्टूडेंट का यहाँ पर एग्जाम छूटता है उनका एग्जाम फिर से दोबारा लिया जाएगा। आगे मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि आप लोगों का एग्जाम दोबारा लिया जाएगा बिल्कुल प्रूफ के साथ। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल घंटी को प्रेस कर लें आगे का वीडियो पाने के लिए। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए यह परीक्षा ऑनलाइन मोड पर कराई जा रही है। राजकीय व निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान 12 चरण में व्यावसायिक कोर्सों की परीक्षा करानी है। जिले में 5 राजकीय संस्थानों में 2 संस्थान के प्रशिक्षुओं को यह परेशान होना पड़ रहा है। इसके पीछे की वजह संसाधनों की कमी, इंटरनेट की समस्या, जिस वजह से ट्रेड से जुड़े दूसरे संस्थानों में प्रशिक्षु परीक्षा देने को मजबूर हैं। जिले में 5 राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान GITI Bighapur व फतेहपुर, चौरासीगंज, हसनपुर, हसनगंज व उन्नाव है। वहीं जिले भर में 10 अलग अलग निजी संस्थान। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं वर्ष 2018 से लेकर 20 और 2019 से लेकर 20 को वार्षिक परीक्षा कोरोना काल की वजह से समय रहते हुए नहीं हो सकी, जिसे अब संपादित कराने का कार्य DGT कर रही है। 24 फरवरी तक आयोजित होने वाली परीक्षा 2 पाली में कराई जा रही है। इसके लिए संस्थानों में एक कंप्यूटर लैब तैयार कराया गया है। ऑनलाइन परीक्षा पहली बार होने से प्रशिक्षुओं को परेशानी हो रही है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ज़्यादा दुश्वारी हसनगंज व फतेहपुर 84 GITI के प्रशिक्षुओं को हो रही है। यहाँ पर इंटरनेट की बेहतर सुविधा न होने व नवीनतम तकनीकी वाले कंप्यूटर की कमी के कारण प्रशिक्षुओं को परेशानी होना पड़ रहा है। उन्नाव GITI के प्राचार्य VK Verma ने बताया है कि 24 फरवरी तक परीक्षा करानी है। DGT की ओर से जो शेड्यूल जारी किया गया है तहत परीक्षा 10 बजे दोपहर 1 बजे तक यहाँ पर कराई जा रही है और 1 बजे से लेकर 2 बजे से लेकर आप लोगों का 5:30 बजे तक आप लोगों का एग्जाम कराया जा रहा है। अभी तक ऑफलाइन परीक्षा होती थी, यहाँ पर केंद्र निर्धारित होते हैं। इस बार ऑनलाइन परीक्षा संस्थान में ही कराई जा रही है। यहाँ पर आप लोगों को बता रहे हैं कि यहाँ पर जिनका सेकेंड ईयर का एग्जाम है उनका यहाँ पर ऑनलाइन CBT के माध्यम से एग्जाम कराया जा रहा है, ठीक है।